मध्य प्रदेश है हिंदुस्तान का दिल और एमपी का दिल है भोपाल। भोपाल को दोस्तों सिटी ऑफ लेक्स कहते हैं, झीलों का शहर। पर झीलों का शहर का इतिहास महज 300 साल पुराना है। बात शुरू होती है 1724 से। 1724 अभी चल रहा है 2023, जस्ट 299 साल का इतिहास है भोपाल का। 1724 दोस्त मोहम्मद खान भोपाल के पहले नवाब बन रहे थे। मराठाओं का उद्गम भी हो रहा था इसी समय पे। पेशवा बाजीराव प्रथम के समय मराठा अपने शीर्ष पर थे, मराठाओं की ताकत बढ़ रही थी और इस ताकत का आभास भोपाल राज्य को भी हो रहा था। भोपाल धीरे धीरे कमजोर हो रहा था नवाबों के अंडर। भोपाल के आसपास के इलाके मराठाओं के कब्जे में आ रहे थे। एक ताकत इंडिया में और आ चुकी थी उसी समय, एक ताकत इंडिया में और आ चुकी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि ब्रिटिशर्स। पुराने ऑर्डर और नए ऑर्डर में टकराव होना लाजमी था और टकराव हुआ भी। ये लड़ाई कंक्लूड हुई थर्ड एंग्लो मराठा वॉर के साथ। मराठाओं और ब्रिटिशर्स के बीच कई बार लड़ाई हुई है, लेकिन इस लड़ाई का कंक्लूजन हुआ तीसरे एंग्लो मराठा वॉर के साथ, जहां मराठाओं की ताकत खत्म हो गई। उनके द्वारा कब्जा किए हुए इलाके ब्रिटिश इंडिया में शामिल हो गए और इसी दौर में भोपाल अपने अस्तित्व को बचाने के लिए अंग्रेजों के साथ सब्सिडियरी अलायंस साइन करता है। सब्सिडियरी अलायंस में भोपाल आ जाता है, अंग्रेजों का मित्र बन जाता है। अब भोपाल के पास अंग्रेजों का संरक्षण था, भोपाल का अस्तित्व सुरक्षित था और बदलाव के लिए भोपाल तैयार था। और इस बदलाव की, इस आधुनिकता की नींव रखी भोपाल की बेगमों ने। तो आज दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं Begums of Bhopal. तो दोस्तों NIDHISHRI ACADEMY से मैं हूं आशीष और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं नवाबों के शहर भोपाल में इन चार बेगमों का क्या योगदान था। कुदसिया बेगम, सिकंदर बेगम, शाहजहां बेगम और सुल्तान जहां बेगम, इनका क्या योगदान था। भोपाल को इन्होंने आधुनिक भोपाल कैसे बनाया, भोपाल के कल्चर, सिविलाइजेशन, एजुकेशन, हेल्थ में इन्होंने क्या बदलाव किए, शासन में क्या क्या चेंजेस आए, लोगों का महिलाओं को देखने के नज़रिया में क्या परिवर्तन आया, ये सारी चीज़ें आज हम लोग इस लेक्चर के माध्यम से जानने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आपके सिलेबस का पार्ट है। भोपाल स्टेट आपके सिलेबस का हिस्सा है। हम भोपाल स्टेट पे लेक्चर बना चुके हैं, NIDHISHRI ACADEMY में पड़ा हुआ है ये। आज हम सिर्फ चार बेगमों के बारे में देख रहे हैं, वो भी डिटेल में, ठीक है। ये लेक्चर बहुत मज़ेदार होने वाला है, तो बने रहिए। झीलों का शहर भोपाल।
भोपाल को बसाया है नवाबों ने। शुरुआत हुई, नींव रखी गई दोस्त मोहम्मद खान के द्वारा। उसके बाद एक के बाद एक सक्सेसर आते गए, यार मोहम्मद खान, फैज़ मोहम्मद खान, हयात मोहम्मद खान। दिक्कत कुछ भी नहीं थी। दिक्कत शुरू हुई गौस मोहम्मद खान के समय से। गौस मोहम्मद खान एक बेहद अय्याश नवाब थे। नेग्लिजेंस और डेकेडेंस, इन दो शब्दों में इनके पूरे कार्य प्रणाली को डिस्क्राइब किया जा सकता है। पूरे टाइम अय्याशी में डूबे रहते थे। और इनकी जो बेटी थी वो थी कुदसिया बेगम। इनका एक वज़ीर भी था, उसका नाम था वज़ीर मोहम्मद खान। तो जब गौस मोहम्मद खान साहब अय्याशी में डूबे रहते थे, वज़ीर ही पूरा सब कुछ संभालता था। वज़ीर मोहम्मद खान ही पूरा राजपाट संभालता था। बहुत बहादुर भी था, बहुत नाम भी था इसका। वज़ीर मोहम्मद खान ने क्या किया, अपने बेटे नज़र मोहम्मद खान की शादी कुदसिया बेगम से करवा दी। इस लालच में शादी करवा दी कि कुदसिया बेगम से शादी करके मेरा बेटा नवाब बन जाएगा। अब ध्यान रखिएगा कि कुदसिया बेगम जो है रॉयल ब्लड है, नज़र मोहम्मद खान रॉयल ब्लड नहीं है, लेकिन दोनों की शादी हो गई और नज़र मोहम्मद खान नवाब भी बन गए। शादी हुई, नवाब बन गए नज़र मोहम्मद खान। नवाब बनने के बाद तीन साढ़े तीन साल बाद इनकी मृत्यु हो गई एक एक्सीडेंट से। पावर में आ गया वैक्यूम। अब जब पावर में वैक्यूम आया कि अब कौन गद्दी संभालेगा, नवाब नज़र मोहम्मद खान तो मर गए, अब गद्दी कौन संभाले, तो कुदसिया बेगम उनकी बीवी ने कुर्सी संभाली। कुदसिया बेगम जब भोपाल की राजगद्दी पे बैठी तब उनकी उम्र महज अठारह साल की थी और उनके कोई बच्चा नहीं था, मतलब उनका कोई सन नहीं था। उनकी एक डॉटर थी सिकंदर बेगम, जो सिर्फ डेढ़ साल की थी। अब लीगल आयर, लीगल आयर उस समय हुआ करते थे वो लोग जिन राजाओं के मेल बच्चे हों, ठीक है। यहाँ पे कोई लीगल आयर नहीं था, कुर्सी खाली थी, तो पावर स्ट्रगल चालू हो गई। नज़र मोहम्मद खान के जो कजिन थे मुनीर मोहम्मद खान, उन्होंने बोला कि मैं कुर्सी में बैठूंगा। ये ठीक वैसी बात हो गई कि जैसे आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ कि गांव में सरपंच जी की मृत्यु हो गई, सरपंच जी का कोई बेटा है नहीं, एक छोटी बिटिया है डेढ़ साल की, तो अब सरपंच की कुर्सी में कौन बैठेगा, सरपंच की बीवी या सरपंच के भाई? पावर वैक्यूम है ना, सब लोग उस कुर्सी को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इस कोशिश में कुदसिया बेगम भी थी, नज़र मोहम्मद खान के कजिन भी थे। कौन? मुनीर मोहम्मद खान। कुदसिया बेगम का सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि ये जो रिलेटिव्स की तरफ से या आसपास की तरफ से जो अपराइजिंग हो रही है उसको क्वेल करना, जो कुदसिया बेगम ने की भी।
अच्छा, दूसरी चीज़, भोपाल के बहुत अच्छे रिलेशन थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ। 1818 में भोपाल ने सब्सिडियरी अलायंस की ट्रीटी भी साइन की थी। किसने साइन की थी ट्रीटी? नज़र मोहम्मद खान ने। बहुत फ्रेंडली रिलेशन थे भोपाल के। तो जब कुदसिया बेगम ने ब्रिटिश गवर्नमेंट से हेल्प मांगी तो ब्रिटिश सरकार ने कहा कि हाँ, आप रीजेंट बन जाओ। रीजेंट मतलब भोपाल की संरक्षक बन जाओ आप। तब तक ही आप संरक्षक बन सकती हो भोपाल की जब तक आपकी बेटी बड़ी नहीं हो जाती और उसकी शादी नहीं हो जाती। और उसकी शादी होगी जहांगीर मोहम्मद खान से, जो मुनीर मोहम्मद खान का भाई है। आपको जहांगीर मोहम्मद खान से शादी करवानी पड़ेगी अपनी बेटी की कालांतर में, और जैसे ही शादी हो जाएगी जहांगीर मोहम्मद खान नवाब बन जाएगा। जब तक आपकी बेटी बड़ी नहीं होती, शादी योग्य नहीं होती, तब तक भोपाल की कुर्सी पे आप बैठो। ब्रिटिश सरकार ने भी अपनी मोहर लगा दी। उसके बाद वहाँ पे कई सारे इस्लाम ऑर्थोडॉक्स एलिमेंट थे, बहुत सारे इस्लाम कंजर्वेटिव थे, क्योंकि भोपाल जो है एक मुस्लिम princely state था। तो बहुत सारे काजी, मुफ्ती, इन लोगों को लगता था कि पॉलिटिकल पावर एक विमेन हैंडल नहीं कर सकती है। तो सबसे पहले तो अपने रूल को लेजिटिमाइज कराना ज़रूरी था, ताकि उनके सभासद और सामान्य जनता ये बात एक्सेप्ट करे कि एक महिला भी रूलर हो सकती है, क्योंकि जब प्रजा ही आपको रूलर एक्सेप्ट नहीं करेगी तो फिर गद्दी में बैठने का फ़ायदा क्या। तो she garnered support from religious authorities to combat the widely held belief by Muslims that women could not rule. The state Qazi and Mufti signed a document acknowledging women's right to political power. इन्होंने काजी और मुफ्ती को भी एक डॉक्यूमेंट साइन कराया जहाँ पे उन्होंने ये एक्नॉलेज किया कि महिलाएँ जो हैं राजगद्दी पे बैठ सकती हैं, एक राज्य चला सकती हैं। ठीक है, तो ये सफ़र रहा कुदसिया बेगम के नवाब ऑफ भोपाल बनने का, कुदसिया बेगम के सुल्ताना बनने का सफ़र बड़ा कठिनाइयों से भरा हुआ था, लेकिन फाइनली वो सुल्ताना बनती हैं at the age of eighteen, at the mere age of eighteen. All right, अब जब कोई नया रूलर बनता है ना, तो वो अपने प्रतीक स्थापित करता है, महलों के रूप में, मंदिर मस्जिदों के रूप में। खुद की पावर, खुद की सत्ता को असर्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। कुदसिया बेगम ने भी महल का निर्माण किया और महल का नाम रखा गौहर महल। कुदसिया बेगम गौहर नाम से भी जानी जाती थी। अपने नाम पर इन्होंने महल का नाम रख दिया। ये महल हिंदू मुस्लिम आर्किटेक्चर का एक अच्छा फ्यूजन था। गौहर महल नाम याद रखिएगा। आज की डेट में आर्ट एंड क्राफ्ट के एग्जीबिशन सेंटर के रूप में इसको यूज़ किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने जामा मस्जिद बनाया भोपाल में।
ये जामा मस्जिद दिल्ली वाले जामा मस्जिद के तर्ज पर बना था। इसमें रेड सैंड स्टोन का यूज़ हुआ है, ठीक है। चार बाग आर्किटेक्चर में बना है, चार बाग स्टाइल में बना है, भोपाल में स्थित है। आप भोपाल के बेगमों के बारे में जब पढ़ेंगे तो बहुत सारी मस्जिदों के बारे में आप पढ़ेंगे, जामा मस्जिद, मोती मस्जिद, ये सब आपको याद रखना है कि किसने कौन सी मस्जिद बनाई, ताजुल मस्जिद, ठीक है। ये सारी मस्जिद भोपाल में है और अलग-अलग बेगमों ने बनाई है, ठीक है। फाइनली कुदसिया बेगम नवाब के पद से रिटायर होती हैं, क्योंकि जैसा कि निर्धारित हुआ था कि कुदसिया बेगम भोपाल की रीजेंट तब तक हैं जब तक उनकी बेटी सिकंदर जहाँ की शादी नहीं हो जाती। उसके बाद जो कुदसिया बेगम के दामाद होंगे वही भोपाल के नवाब बनेंगे। कुदसिया बेगम रिटायर हो गई, उनको पाँच लाख रुपए पर एनम की पेंशन मिलने लगी। 1877 में उनको ऑर्डर ऑफ इंपीरियल क्रॉस, ये ब्रिटिश क्राउन की तरफ से मिलता था उन लोगों को जो ब्रिटिश क्राउन की अच्छी सेवा करते थे। तो भोपाल के संबंध ब्रिटिश क्राउन के साथ कितने घनिष्ठ थे ये बात समझ में आती है। 1877 में उन्हें ऑर्डर ऑफ इंपीरियल क्रॉस मिल गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। ये बात पहले से डिसाइडेड था कि नवाब जहांगीर मोहम्मद खान की शादी होगी, अ, बेगम सिकंदर जहां से और नवाब वही बनेंगे, ठीक है। और वो नवाब बने भी, बट लीवर सिरोसिस होने के कारण उनकी 28 साल की उम्र में मृत्यु हो गई। और एक बार फिर किस्मत ने भोपाल की बागडोर एक महिला के हाथों सौंप दी जिनका नाम था सिकंदर बेगम। इस बार पावर स्ट्रगल इतना ज़्यादा नहीं था। जनता के सामने कुदसिया बेगम का एक प्रेसिडेंस था ही कि हस्बैंड के डेथ के बाद उनकी पत्नी को ही भोपाल संभालना है। भोपाल की सत्ता अब सिकंदर बेगम के हाथ में थी। भोपाल और ईस्ट इंडिया के रिलेशन बहुत अच्छे थे। सिकंदर बेगम के समय में ये और अच्छे हो गए और इस बात का सबूत हमें मिलता है जब 1845 में फॉर्मली ब्रिटिश क्राउन ने उनकी बेटी शाहजहां बेगम को वारिस के रूप में रिकॉग्नाइज किया। अब कोई सक्सेशन का इशू नहीं था, अब कोई वॉर ऑफ सक्सेशन नहीं होगा। क्यों? सिकंदर जहां की भी एक बेटी ही थी शाहजहां बेगम, उनके कोई और वारिस नहीं था। ब्रिटिश क्राउन ने क्या किया, उनकी बेटी को ही भोपाल के वारिस के रूप में रिकॉग्नाइज कर लिया 11 अप्रैल 1845 को। मतलब अब ये ऑफिशियल हो चुका था कि सिकंदर जहां के बाद उनकी सक्सेसर उनकी बेटी ही होगी। भोपाल की बेगम के लिए सत्ता का रास्ता अब आसान हो गया था। अब मामला कुदसिया बेगम जैसा फंसेगा नहीं कि कौन भोपाल की गद्दी संभालेगा, फिर वॉर ऑफ सक्सेशन हो, फिर कई लोगों के साथ लड़ाई झगड़ा हो, ये सब कुछ नहीं। ब्रिटिश क्राउन ने बोल दिया कि आपकी बेटी ही अगली सक्सेसर है भोपाल की, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है।
Sikandar Begum ruled as a regent for first half of her reign, standing in for her 9-year-old daughter Shah Jahan, and then as a fully fledged ruler for last 8 years. Sikandar Begum 1844 से लेकर के 1868 तक, 1844 से लेकर 1868 तक इन्होंने रूल किया भोपाल में। 1860 से लेकर 1868 का जो पीरियड था उसमें वो रीजेंट नहीं थी, ये फुल्ली फ्लेज्ड, अ, रूलर थी। 1857 की क्रांति में सिकंदर बेगम ने अंग्रेज़ों का बहुत साथ दिया। अंग्रेज़ों ने इन्हें as a reward fully fledged ruler घोषित कर दिया भोपाल का 1860 से 68 के बीच में। ठीक है, इसके बारे में हम लोग आगे भी देखेंगे। The Begums were of very conservative Islamic tradition, despite which they were women who rode horses, played polo and were excellent swordsmen. वो सारे ट्रेट्स जो पुरुषों के साथ जोड़े जाते हैं, वो सारे ट्रेट्स जो जनरली लोग मेल्स के साथ एसोसिएट करते हैं, उन सभी गुणों में जो है सिकंदर बेगम एक्सीलेंट थी। मार्शल आर्ट एक्सपर्ट थी, पोलो खेलती थी, सोर्स वुमेन थी, तलवारबाजी सब कुछ इन्हें आता था। तो जनता के बीच में भी ये एक मैसेज जाता है कि ये एक एबल एंड, uh, कैपेबल रूलर है भोपाल की। सिकंदर बेगम के समय 1857 की क्रांति भी हुई and she went all out to support East India Company. अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि her reign witness 1857 rebellion where she was sided with Britishers. She went all out to support Britishers. She sent supplies of grain and forage to north of Kalpi and detachment to keep pace in Sagar and in Bundelkhand. ठीक है। She gave a temporary asylum to Colonel Durand, the then agent to Governor General who was retreating from Indore. उस समय colonel Durand Central India Agency के एजीजी हुआ करते थे, एजेंट टू गवर्नर जनरल। जब ये इंदौर से बचते बचाते भाग रहे थे तब सिकंदर बेगम ने इनको शरण दिया। सिर्फ भोपाल के ही अंदर नहीं बल्कि सागर और बुंदेलखंड तक इन्होंने आंदोलन को कुचलने में अंग्रेजों का सपोर्ट किया। भाई अंग्रेज भी तो भोपाल स्टेट को सपोर्ट करते आ रहे थे हमेशा से, तो भोपाल स्टेट का भी ये कर्तव्य बनता था कि अंग्रेजों को सपोर्ट करे। भोपाल स्टेट, देखिए कोई चीज़ सही गलत नहीं है, भोपाल स्टेट ने वो काम किया जो उस समय ज़रूरी था। ठीक है, अपने राज्य को बचाना था, इनका राज्य जो है बचा हुआ था बिकॉज ऑफ अंग्रेज, तो अंग्रेजों को सपोर्ट किया इन्होंने। हर, अ, चीज़ों को कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है, कोई अच्छी चीज़ ख़राब चीज़ नहीं होती, कॉन्टेक्स्ट देखा जाता है कि क्या चीज़ें चल रही हैं, बैकड्रॉप क्या है। ठीक है, उस समय अम्बा पानी के जागीरदार हुआ करते थे फाजिल मोहम्मद खान और आदिल मोहम्मद खान। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पार्टिसिपेट किया, पर इनका भी दमन करवाया गया और इनकी जागीर को सिकंदर बेगम ने कॉन्फिस्केट कर लिया। ये अम्बा पानी के जागीरदार थे ये लोग। अम्बा पानी कहाँ है? रायसेन में है। अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भोपाल से बेहद खुश थे और 1860 में सिकंदर बेगम को भोपाल की रूलर घोषित कर दिया गया। अभी तक ये भोपाल की रीजेंट थी, मतलब ये किसी के बिहाफ में ये रूल कर रही हैं भोपाल को, रूलर नहीं थी, रीजेंट थी। अपनी बेटी शाहजहां बेगम के बिहाफ में रूल कर रही हैं जब तक शाहजहां बेगम बड़ी नहीं हो जाती। बट 1860 में इनको फॉर्मली रूलर बना दिया गया। In 1861 she was awarded with the highest order of Star of India. British Crown का एक और ऑर्डर है स्टार ऑफ इंडिया, ये उनको दिया गया। ऑर्डर ऑफ स्टार ये इनको दिया गया। तो ब्रिटिश क्राउन कितना खुश रहता था भोपाल से, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। कुदसिया बेगम को एक, अ, ऑर्डर मिला, सिकंदर बेगम को एक ऑर्डर मिला। इन्होंने बहुत सारे कंस्ट्रक्शन भी करवाए, जैसे मोती महल, मोती मस्जिद। मोती मस्जिद जो है इसको पर्ल मॉस्क भी कहते हैं, ये मार्बल की बनी हुई है। अगर आप इसका फसाड देखें मार्बल का है। इसके अलावा शौकत महल भी बनाया इन्होंने, है ना। मोती महल और मोती मस्जिद तो बनाया ही है। Begum heavily invested in the province's infrastructure by laying a railway line between Hoshangabad and Bhopal. Hoshangabad से भोपाल तक की रेलवे लाइन भी इन्हीं के कार्यकाल में डेवलप हुई। She was against the parda system and thus never used veil in his in her entire life. She abolished slavery and was in favour of providing equal rights to everyone. एक तो पर्दा को ये मानती नहीं थी, वेल सिस्टम में कभी रही नहीं। पर्दा सिस्टम को कुदसिया बेगम भी नहीं मानती थी। सबसे पहले कुदसिया बेगम ही पर्दा सिस्टम के बाहर आई, सिकंदर बेगम ने भी उनकी ही राह पकड़ी। प्लस भोपाल में स्लेवरी होती थी, जहाँ पे लोगों को खरीदा और बेचा जाता था, गुलाम बेचे जाते थे। ये लगभग हर princely state में होता था। स्लेवरी को अबॉलिश कराया सिकंदर बेगम ने भोपाल के अंदर। अब death. Sikandar Begum was the first ruling women chief who went to Mecca. ये पहली ऐसी रूलर थी या वीमेन चीफ थी जो जिन्होंने मक्का की यात्रा की। She fell ill in 1868 and took her last breath on October 30, 1868. 1868 में इनकी डेथ हो गई, ये बीमार थी, फाइनली 1868 में इनकी मृत्यु हो गई। इनकी मृत्यु के बाद जाहिर सी बात है रास्ता एकदम साफ था, शाहजहां बेगम को ही सुल्ताना बनना था और शाहजहां बेगम इनकी इकलौती वारिस भोपाल की बेगम बनती हैं, भोपाल की नवाब बनती हैं। The only surviving child of Nawab Sikandar Begum, she was born in Islam Nagar near Bhopal. Bhopal के पास में ही है इस्लाम नगर, वहाँ पे ये पैदा हुई शाहजहां बेगम।
ये तो पहले ही बता दिया गया है कि 1844 में at the tender age of 6 she was recognised as the ruler of Bhopal. इनको ही नेक्स्ट वारिस घोषित किया गया भोपाल का। She married Waki Mohammad Khan on 26 जुलाई 1855। इनकी शादी हुई वाकी, अ, मोहम्मद खान के साथ। In 1868 when her mother passed away, Shah Jahan became Nawab of Bhopal. माता जी गुजर गई, ये न-, नवाब बन गई। Shah Jahan the third Begum of Bhopal, while her 10 year old daughter Sultan became the heir apparent. Succession वैसे ही चल रहा था, अब जो भी इनकी बेटी होगी वही सक्सेसर बनेगी, तो शाहजहां बेगम की बेटी सुल्तान जहां बेगम वो ऑटोमेटिकली सक्सेसर घोषित हो गई। Even though Shah Jahan was just 30 when she ascended the throne and could bear male heirs in the future. जब शाहजहां, अ, बेगम बनी भोपाल की तब वो सिर्फ 30 साल की थी और उनकी एक ही बेटी थी सुल्तान जहां। ऑटोमेटिकली वो सक्सेसर बन गई, बट वो आगे जाके मेल आयर भी प्रोड्यूस कर सकती थी क्योंकि उनकी एज जस्ट 30 थी, लेकिन उन्होंने कोई भी मेल आयर प्रोड्यूस नहीं किया। उनकी एक बेटी थी, अपनी एक बेटी से ही वो खुश थी। सिकंदर बेगम जो इनकी माता जी थी उनकी बड़ी रफ एंड टफ पर्सनैलिटी थी। Polo player, horse rider, sword women, बहुत सारी चीज़ें, बहुत रफ एंड टफ पर्सनैलिटी थी। लेकिन Shahjahan Begum was more feminine. इनका आर्ट एंड आर्किटेक्चर में, एजुकेशन में, पढ़ाई लिखाई में बड़ा मन लगता था। तो आर्ट एंड आर्किटेक्चर से रिलेटेड इन्होंने काम भी बहुत सारे किए, डेवलपमेंट से रिलेटेड बहुत सारे काम किए शाहजहां ने। रीज़न ये है कि जब तक शाहजहां बेगम भोपाल की नवाब बनी तब तक भोपाल स्टेट बड़ा कंसोलिडेटेड हो गया था। एक तो सक्सेशन लाइन क्लियर हो गई थी, अब कोई आपस में युद्ध नहीं था, कोई इन फाइटिंग नहीं बची भोपाल में। The Begum wrote the first women encyclopedia in India, Tehzeeb un Niswan व Tarbiyat ul Insan, the reform of women and the cultivation of humanity that talked about women's work status in Islam. एक इन्होंने वीमेन एनसाइक्लोपीडिया लिखा जहाँ पे विमेन का स्टेटस क्या है इस्लाम के अंदर उसके बारे में इन्होंने बताया। अब इनके कंट्रीब्यूशन क्या है? शाहजहां बेगम ने भोपाल को मॉडर्नाइज किया है। आप जो भोपाल में आर्ट एंड आर्किटेक्चर देख रहे हैं अधिकतर ये शाहजहां बेगम की ही देन है। भोपाल को डेवलप कराया है शाहजहां बेगम ने। Establish the Hindu property trust for conservation and protection of Hindu properties. Bhopal एक मुस्लिम princely state था, लेकिन वहाँ पे 90% आबादी जो है हिंदुओं की थी और हिंदू खुश रहें इसके लिए हिंदुओं के लिए बहुत सारे काम हुए। पहली बात तो हिंदुओं की प्रॉपर्टीज़ बची रहे, उनका संरक्षण हो, उसके लिए एक कानून पास किया गया प्रोटेक्शन ऑफ हिंदू प्रॉपर्टीज़ के लिए, हिंदू प्रॉपर्टी ट्रस्ट। ठीक है, इसके अलावा और क्या किया इन्होंने?
She issued the first postage stamp of Bhopal. Bhopal का पहला पोस्टेज स्टैम्प इन्होंने शुरू किया। और क्या किया? एक गवर्नमेंट न्यूज़पेपर उमदातुल 1871 में, इसकी शुरुआत भी शाहजहां बेगम के समय में हुई। एक सुल्तानिया में जनाना हॉस्पिटल है, जो पहले लेडी लैंसडाउन हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता था, इसकी शुरुआत भी शाहजहां बेगम ने की। एक हाइड्रो पावर यूनिट, एक छोटा सा, अ, इन्होंने मिनी हाइडल पावर यूनिट बनाया था शाहजहानाबाद में, जिसका नाम था पुतली घर। ये जो शाहजहानाबाद है ये एक छोटी सी वॉल्ड सिटी थी विद इन भोपाल। इन्होंने अपने नाम पे शाहजहां बेगम, इनका नाम था शाहजहानाबाद, एक छोटी सी सिटी इन्होंने बनाई। आर्किटेक्चर बहुत ही फेमस ताजुल मस्जिद। ताजुल मस्जिद के बारे में अगर मैं बहुत कुछ बताने लगूंगा तो एक नया लेक्चर बनाना पड़ेगा। ताजुल मस्जिद नाम क्या है? ताज। ताज किसने बनवाया? शाहजहां ने। ताजुल मस्जिद किसने बनाई? शाहजहां बेगम ने। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, ताजुल मस्जिद शाहजहां बेगम। इनका इस मस्जिद का काम 1871 में शुरू हुआ, बट ये पूरा हो नहीं पाया, ये म-, मस्जिद अधूरी बनी रह गई। 1971 में इसके काम को रेज्यूम किया गया 100 साल बाद, फिर ये मस्जिद पूरी हुई। बट मस्जिद को बनवाने का काम जो है या शुरुआत जो है वो शाहजहां बेगम ने की थी। उसके अलावा सदर मंजिल है। सदर मंजिल आज की डेट में भोपाल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का हेडक्वार्टर है सदर मंजिल। ये सदर मंजिल उनके समय का है, शाहजहां बेगम की। इसके अलावा she built a lot of other beautiful buildings like Noor Mahal, Ali Manzil, Bada Mahal, Benazir complex, Mughalpura, Nimatpura, Nawab Manzil etcetera. तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इनका जो इंक्लिनेशन था वो आर्ट एंड आर्किटेक्चर की तरफ था। दूसरी चीज़, एक शाहजहानी वर्किंग मस्जिद है यूके में, सरे में, उसके लिए भी इन्होंने डोनेशन दिया। यूनाइटेड किंगडम में एक मस्जिद बन रही थी, उसके बनने के लिए डोनेशन दिया। She contributed generously towards the founding of Mohammedan Anglo-Oriental College at Aligarh. This college later on developed into prestigious Aligarh Muslim University. ये जो शाहजहां बेगम का रूल था 1868 से लेके 1901 तक, ये रिफॉर्म मूवमेंट्स का दौर था। इस्लाम धर्म में बहुत सारे रिफॉर्म हो रहे थे, बहुत सारे लोग रिफॉर्म मूवमेंट्स का पार्ट भी थे। फॉर एग्जाम्पल सर सैयद अहमद खान, ये चाहते थे कि मॉडर्नाइज हो जाए इस्लाम, विमेन का स्टेटस जो है वो बेहतर हो इस्लाम धर्म के अंदर। इस मूवमेंट को शाहजहां बेगम भी सपोर्ट कर रही थी। ये एक मॉडर्नाइज इस्लाम चाहती थी जहाँ पे इस्लाम में आधुनिकता भी हो।
हम लोग पुराने राइट्स एंड रिचुअल्स तक बस अपने आप को सीमित ना रखें, ठीक है। इसी सिलसिले में इन्होंने मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को डोनेशन भी दिया, काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया ताकि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बने, इस्लाम धर्म के लोग एजुकेट हों, पढ़े लिखें और बेहतर बने। She built a vast city called Shahjahanabad after her. एक अपने नाम पर शाहजहानाबाद इन्होंने बनाया। बहुत सारे रूलर्स हैं जिन्होंने अपने अपने नाम पे छोटे सा शहर, उन्होंने छोटा सा टाउन बनाया है, उसमें से एक शाहजहानाबाद भी है। ये जो वॉल्ड सिटी है ये भोपाल के अंदर ही स्थित है। फिर इन्होंने तीन तालाब भी बनवाए हैं, मोतिया तालाब, नूर महल लेक और मुंशी हुसैन खान तालाब। बहुत सारी चीज़ें इन्होंने हर डिपार्टमेंट में काम किया सुल्तान जहाँ बेगम ने। तैंतीस साल भोपाल को रूल किया है। तैंतीस साल में इन्होंने भोपाल को बिल्कुल मॉडर्न बना दिया। इसके बाद आती है इनकी नेचुरल सक्सेसर सुल्तान जहाँ बेगम। सुल्तान जहाँ बेगम का पूरा नाम था सुल्तान काई खुसरो जहाँ बेगम, काई खुसरो भी कहते थे इनको, है ना। ये जब सुल्ताना बनी तब इनकी एज हो गई थी फोर्टी थ्री। इनकी मा-, माता जी ही तैंतीस साल तक रूल की, तो जब तक इनकी बारी आई तब इनकी एज हो गई थी फोर्टी थ्री। इनकी शादी वादी हो गई थी अहमद अली खान नाम के बंदे से। इन्होंने अपने पति अहमद अली खान के नाम पर एक शहर बनवाया भोपाल के अंदर ही। उस शहर का नाम रखा अहमदाबाद। ये वो अहमदाबाद नहीं है, ये भोपाल के अंदर वाला अहमदाबाद है। भी ज़ियाउद्दीन की टेकरी है, उसी के आसपास के एरिया को अहमदाबाद कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने एक पैलेस बनवाया काइजरे सुल्तानी, ये अहमदाबाद पैलेस के आसपास ही है। ये पहली ऐसी बिल्डिंग थी भोपाल की जिसमें इटालियन मार्बल यूज़ हुए थे, ठीक है। आज की डेट में जो सेफिया कॉलेज है वो अहमदाबाद पैलेस के अं-, के प्रीमाइस में ही है सेफिया कॉलेज। ये एकेडमिक इंस्टीट्यूशन है भोपाल का। ये सब, ये सारे नाम याद रखिएगा आप लोग, सेफिया कॉलेज, ताजुल मस्जिद, मोती मस्जिद, ठीक है, जामा मस्जिद, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं। ये आपके prelims पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मेंस में भी अगर आप कोई ऐसा फैक्ट लिखेंगे तो बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। Kaisar Sultani Rajmahal complex was expanded gradually and it had complexes like Rahat Manzil, Riaz Manzil etcetera. Gandhi ji came as a guest to Bhopal in 1929 and stayed at Rahat Manzil. जब गांधी जी उन्नीस सौ उनतीस में भोपाल आए थे तब ये राहत मंजिल में ही रुके थे, ठीक है। उसके अलावा क्या-क्या बनवाया इन्होंने, एडवर्ड म्यूजियम बनवाया और मिंटो हॉल बनाया। मिंटो हॉल कहाँ है? ये जहाँ अपनी पुरानी विधानसभा लगा करती थी, उन्नीस सौ छियानवे तक जो विधानसभा थी मध्य प्रदेश की, वो मिंटो हॉल में ही लगती थी। इसके अलावा नूरे सभा, ये जो, अ, बहुत बड़ा होटल है, हेरिटेज होटल है नूरे सभा, ये भी इन्होंने ही बनवाया सुल्तान जहाँ बेगम ने।
गर्ल एजुकेशन के ऊपर ये बहुत ध्यान देती थी और बहुत सारे इन्होंने छोटे-छोटे टाउनशिप बनाया for creating job opportunities, business को प्रमोट करना, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को लाना, ये सारे काम थे इनके। इन्होंने सुल्तानिया गर्ल्स स्कूल बनाया, सेफिया कॉलेज भी बनाया, सुल्तानिया गर्ल्स स्कूल भी बनाया जो आज तक चल रहा है। इसके अलावा इन्होंने रफ़ीकिया गर्ल्स स्कूल बनाया जो आज फैल्कन क्राइस्ट नाम से भोपाल में चल रहा है। रफ़ीकिया गर्ल्स स्कूल, एजुकेशन पे सबसे ज़्यादा ध्यान दिया इन्होंने सुल्तान जहां बेगम ने। शाहजहां बेगम ने क्या किया? शाहजहां बेगम ने आर्ट एंड आर्किटेक्चर पे ध्यान दिया। सिकंदर जहां बेगम ने क्या किया? भोपाल को कंसोलिडेट किया। कुदसिया बेगम ने क्या किया? भोपाल में एक प्रेसिडेंस सेट किया कि हाँ यार फीमेल भी रूल कर सकती है। ठीक है, चारों बेगम का आपको कुछ समझ में आया? इसके अलावा इन्होंने किंग जॉर्ज हॉस्पिटल बनाया। ये गवर्नमेंट, ये हमीदिया हॉस्पिटल का ही नाम पहले, अ, किंग जॉर्ज हॉस्पिटल था। हमीदिया हॉस्पिटल बहुत फेमस हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल है। ये सुल्तान जहां बेगम की ही देन है। 1914 she became president of All India Muslim Ladies Association and first chancellor of Muslim University of Aligarh. ये All India Muslim Ladies Association की प्रेसिडेंट भी बनी और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जिनके लिए शाहजहां बेगम ने डोनेशन दिया था उसकी ये पहली चांसलर बनी। तो ये याद रखना है आपको। एजुकेशन के अलावा इन्होंने taxation, police, army, judiciary, agriculture, health, sanitation, बहुत सारे इन्होंने रिफॉर्म किए। 1901 से लेके 1926 तक इनका रूल था, लगभग 25 साल का रूल था इनका। और भोपाल को एक कॉस्मोपॉलिटन लुक देने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। जहाँ पे ये ट्रेड की बात कर रही हैं, जहाँ पे एजुकेशन की बात कर रही हैं, अलग-अलग सेक्टर्स को रिफॉर्म करने की बात कर रही हैं, ये सारी चीज़ें सुल्तान जहां बेगम ने की। She was a smart negotiator with the British government, ensuring her family's interest. British government के साथ भोपाल का बहुत पुराना रिश्ता रहा है। इनफैक्ट जब, अ, जॉर्ज फिफ्थ जब कोरोनेट हो रहे थे तब इनके कोरोनेशन सेरेमनी को अटेंड करने सुल्तान जहां बेगम भी गई थी लंदन। तो इस तरह का एसोसिएशन था ब्रिटिशर्स के साथ। इनकी death, the reign of Begums of Bhopal ended with Sultan Jahan's eldest son Hamidullah Khan took over the crown. She herself abdicated the throne for him. She took her last breath on May 12, 1930 at Qasr Sultani Palace in Bhopal. जो कैसरे सुल्तानी पैलेस है जो वही अहमदाबाद वाले इलाके में है, भोपाल के अंदर ही, वहाँ पे इन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। इनका बड़ा बेटा था हमीदुल्ला खान, वो जो है सक्सेसर बना, उसको उन्होंने सक्सेसर नियुक्त किया और खुद 1926 में पद से उतर गई, रिजाइन कर दिया। अब हमीदुल्ला भोपाल का नवाब थे।
तो ये है चारों बेगमों की कहानी। 107 साल इन्होंने भोपाल पे राज किया, 107 इयर्स। 107 साल भोपाल बेगमों के अंडर रहा और बेगमों ने भोपाल को बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइज किया। ठीक है, तो दोस्तों ये थी चारों बेगमों की कहानी। अगर भोपाल के नवाबों के बारे में आपको जानना हो तो एक कमेंट कर दीजिएगा आप लोग कमेंट बॉक्स पे, भोपाल के नवाबों पे हम लोग लेक्चर बना देंगे। फिलहाल Begums of Bhopal के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको चारों बेगमें समझ में आई होंगी, इन्होंने किस तरीके से रूल किया, भोपाल में क्या चेंजेस लाए, किस तरीके से डेवलप किया। मुझे लगता है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले लेक्चर में किसी बढ़िया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।